आज हम पढ़ेंगे 12th का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक जो होता है कूलाम का नियम। इसके साथ पूछा जाता है एकांक आवेश क्या होता है, unitcharge क्या होता है, ठीक है। कूलाम का नियम समझने से पहले हम समझते हैं कि आकर्षण और प्रतिकर्षण क्या होता है, ठीक है। पहले समझेंगे हम आकर्षण और प्रतिकर्षण, ठीक है। अगर दोनों चार्ज अपोजिट हो, जैसे प्लस और माइनस, तो उनके बीच में क्या होता है, आकर्षण। और अगर दोनों नेगेटिव है या दोनों पॉजिटिव है तो उनके बीच में होता है प्रतिकर्षण। समझ आया? अगर दोनों चार्ज क्या होते हैं, या तो पॉजिटिव नेगेटिव हो, ठीक है, तो उनके बीच में क्या होता है, आकर्षण, जिसको बोलते हैं अट्रैक्शन, ठीक है। और दोनों अगर सेम हो तो उनके बीच में होता है प्रतिकर्षण। क्लियर? ठीक है। हाँ, तो कूलाम ने इसी के संबंध में एक नियम दिया था, ठीक है, जिसमें क्या बताया था, अगर हम दो आवेश लेते हैं Q1 और Q2, ठीक है, तो पॉइंट आवेश है ये, अगर इनके बीच की दूरी जो है वो R है, ठीक है। सपोज हम इन आवेश को लिया, एक पॉजिटिव ले लिया, एक नेगेटिव ले लिया, तो इनके बीच में कौन सा जो बल लगेगा वो लगेगा आकर्षण बल, ठीक है। तो ये बल इधर लगेगा जिसको बोलेंगे हम आकर्षण बल F, ठीक है। इधर से भी लग सकता है Q2 से Q1 की ओर, जिसको बोलेंगे F। तब इसका नाम देते हैं वन टू, मतलब Q1 से Q2 की ओर, तो इसको बोलेंगे वन टू। और अगर ये टू से वन की ओर लगेगा तो इसको बोलेंगे टू वन। दोनों क्या है अपने आकर्षण बल है। और अगर हम प्रतिकर्षण बल की बात करें तो अगर क्या होगा, Q1 और Q2 दो आवेश लिए, ठीक है, अगर मैंने दोनों पॉजिटिव लिए, ठीक है, तो ये जो बल लगेंगे इन दोनों के, वो क्या, इनकी दूरी सपोज मैंने आर मान ली, अब ये जो बल लगेंगे ये कहाँ लगेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में, Q1 से Q2 की ओर नहीं लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में, ये भी क्या लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, लेकिन ये कहाँ लगेगा, सेम डायरेक्शन में, क्योंकि ये आकर्षण बल है और ये कौन सा है, प्रतिकर्षण, ठीक है। तो कूलाम ने क्या बोला था कि दो आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल जो होता है, ठीक है, ये आकर्षण या प्रतिकर्षण जो बल है ये क्या होता है, इन दोनों आवेश के, ये दोनों आवेश मतलब Q1 और Q2, ठीक है, इन दोनों आवेश के गुणनफल के तो समानुपाती होता है। क्या होता है, दो आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल जो होता है, ठीक है, ये F हो गया, ये इन दोनों आवेशों मतलब Q1 और Q2, इन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है, ठीक है। और यही बल इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी कौन सी है, R, बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्लियर है? क्या होता है, Q1 और Q2 के बीच में एक बल लगता है जिसको आकर्षण या प्रतिकर्षण बल कहते हैं। ये बल इन दोनों आवेशों के गुणनफल के तो समानुपाती होता है, इनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, अगर हम इसको फर्स्ट इक्वेशन दें, इसको हम सेकंड इक्वेशन दें, ठीक है,
लास्ट में।
तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से क्या होगा, F दोनों में कॉमन है, तो क्या होगा Q1 Q2 R square. ठीक है, हम जानते हैं जब ये समानुपाती का जो ये आ, साइन हटता है तो क्या होता है, एक नियतांक आता है, तो हम बोल सकते हैं F इक्वल्स टू क्या होगा, A Q1 Q2 R square. ठीक है, ये A जो होता है ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ठीक है, वायु या निर्वात में हम्म, वायु या निर्वात में A की वैल्यू क्या होती है, one by four pi epsilon zero. ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, तो हम ये वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो F इक्वल्स टू क्या होगा, one by four pi epsilon zero Q one Q two R square. खांसी, हाँ, वायु या निर्वात में A की वैल्यू क्या होती है, one by four pi epsilon zero. ठीक है, तो A की वैल्यू अगर हम इसमें पुट करते हैं तो F की वैल्यू क्या आती है, A की जगह पुट किया तो one by four pi epsilon zero Q one Q two R square. ठीक है, अब हम पढ़ते हैं एकांक आवेश। ठीक है, पहले हम जानते हैं F इक्वल्स टू क्या होता है, one by four pi epsilon zero Q one Q two R square. ठीक है, अब एकांक का मतलब हम जानते हैं एक होता है। ठीक है, तो हम बोलेंगे Q1 की वैल्यू भी वन ले लें, Q2 की वैल्यू भी वन ले लें, R की वैल्यू भी अगर वन ले लें। ठीक है, और हम जानते हैं one by four pi epsilon zero की जो वैल्यू होती है वो होती है nine into ten to the power nine, ठीक है, न्यूटन। अब अगर ये वैल्यू अपन ने ली तो एकांक आवेश क्या होगा कि अगर किसी किन्हीं एकांक आवेश जो होता है, एकांक मतलब एक, तो ये आवेश जो है एकांक आवेश लिया जाए, इनके बीच की दूरी भी क्या रहे, वन रहे। ठीक है, तो ये आवेश जैसे ये यहाँ रखा, ये आवेश यहाँ रखा, तो इन दोनों के बीच में जो फोर्स है, ठीक है, मतलब बल है, तो एक आवेश दूसरे आवेश के ऊपर अगर nine into ten to the power nine का बल महसूस करे तो उसको एकांक आवेश कहते हैं। समझ आया? अगर हमने इसकी वैल्यू भी वन ली, इसकी वैल्यू भी वन ली, ठीक है, और इनके बीच की दूरी भी क्या ली, वन ली, तो इन दोनों के बीच लगने वाला जो बल है, ठीक है, अगर Q1 से Q2 की ओर लगे, Q2 से Q1 की ओर लगे, अगर ये बल एक दूसरे के ऊपर अगर nine into ten to the power nine metre का लगे अगर, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एकांक आवेश बोलेंगे। क्लियर?